नमस्कार, ये हमारा लेक्चर नंबर फोर है डाटा कम्युनिकेशन की सीरीज़ का। यहाँ पे हमारी पहली यूनिट ख़त्म हो जाएगी। तो इसमें हम पढ़ेंगे Data flow के बारे में। Data flow क्या होता है? मतलब जब दो नोड्स या दो स्टेशंस आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं तो उनकी कम्युनिकेशन का फ्लो कैसा होगा? ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक पिछली वीडियो में एक पॉइंट रह गया था, वो बताना चाहता हूँ। अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी मेरी तो मैंने वीडियो के बारे में बात की थी। ओके तो वीडियो में मैंने बताया था इमेजेस का कॉम्बिनेशन है। तो ये इमेजेस का कॉम्बिनेशन कैसे मूव करता है? फ्रेम्स पर सेकंड में, ठीक है? हम कितने इमेजेस मतलब कितने इमेजेस का फ्रेम बना के उनको मतलब एक पर सेकंड में जैसे 500 हमारे पास इमेजेस है तो हम 250 फ्रेम्स पर सेकंड अगर चलाएँ तो एक सेकंड में 250 इमेजेस वो रिपीट हो मतलब वो होंगी, चलेंगी। जैसे ये दिखाया था मैंने, इसका बताया था, ठीक है? और हमको लगेगा कि वो एक वीडियो है तो फ्रेम्स पर सेकंड पे चला के हम उन इमेजेस को वीडियो में कन्वर्ट करते हैं, ओके? तो आइए तो Data flow क्या होता है? तो दो डिवाइसेस, दो नोड कम्युनिकेशन कर रहे हैं आपस में, जैसे स्टेशन वन है, स्टेशन टू, ये आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो उनकी कम्युनिकेशन का फ्लो कैसा होगा, ठीक है? तो यही हम पढ़ेंगे। तीन टाइप के होते हैं, simplex, half duplex and full duplex. सबसे पहले अगर simplex की बात करें तो simplex में क्या होता है, कम्युनिकेशन यूनिडायरेक्शनल होता है, ओके? मतलब एक ही डायरेक्शन में कम्युनिकेशन होगा, जो डेटा का फ्लो होगा वो एक ही डायरेक्शन में होगा। जैसे ये स्टेशन वन है, ये स्टेशन टू है, तो स्टेशन वन स्टेशन टू को ही डेटा भेजेगा, स्टेशन टू स्टेशन वन को डेटा नहीं भेजेगा, ओके? तो इसका एग्जांपल ले तो कीबोर्ड से मॉनिटर पे डेटा जा रहा है, मतलब कीबोर्ड पे आप कोई वैल्यू प्रेस करते हैं, ठीक है, मान लीजिए आपने ये प्रेस किया तो मॉनिटर उसको शो करेगा, ठीक है, तो कीबोर्ड से मॉनिटर में डेटा जा रहा है, ठीक है। ऐसी ब्रॉडकास्ट वो केबल टीवी होती है आपकी, उसमें भी होता है, जो जहाँ से कि मतलब वो ब्रॉडकास्ट करते हैं स्टेशन से, जो आपके टीवी में शो होता है, तो वो आपको डेटा भेज रहे हैं, आप उनको डेटा नहीं भेज रहे। तो क्या होता है, बस simplex कम्युनिकेशन एक ही डायरेक्शनल में होती है, यूनी डायरेक्शनल, ठीक है, बाई डायरेक्शनल नहीं होती, ओके। अब आपको ये समझ आ गया होगा। इसका एक एग्जांपल है वन वे स्ट्रीट, मतलब वो वन वे ही स्ट्रीट है वो, मतलब बस जा जा सकते हैं उस स्ट्रीट से, वापस आ नहीं सकते हैं, ओके।
अगर दूसरा ले तो half duplex, ठीक है। पहला हो गया आपका simplex, ये समझ आ गया। दूसरा half duplex, इसमें कम्युनिकेशन टू वे होता है बट सेम टाइम पे नहीं होता। मतलब अगर स्टेशन वन स्टेशन टू को डेटा भेज रहा है तो जब तक, जब स्टेशन वन स्टेशन टू को डेटा भेजेगा तो स्टेशन टू उस टाइम पे क्वाइट रहेगा, शांत रहेगा, ठीक है। और जब स्टेशन टू स्टेशन वन को डेटा भेजेगा तो उस टाइम पे स्टेशन वन शांत रहेगा, ठीक है। मतलब वही है, कहने का मतलब ये है कम्युनिकेशन दोनों तरफ से हो रहा है लेकिन सेम टाइम पे नहीं हो रहा है, ठीक है। जब एक भेजेगा तो दूसरा डेटा नहीं भेजेगा, और जब एक पे ये स्टेशन टू भेजेगा तो स्टेशन वन नहीं भेजेगा, ठीक है। जैसे आपका वॉकी टॉकी होता है, ठीक है, जैसे आपका वॉकी टॉकी होता है, मतलब एक बंदा बोल रहा होता है तो दूसरा बंदा उसको सुन रहा होता है, शांत रह रहा होता है, और जब दूसरा बंदा बोल रहा होता है तो वो पहला बंदा शांत रह रहा होता है, ठीक है। तो कम्युनिकेशन उसमें दोनों तरफ से तो होता है लेकिन सेम टाइम पे नहीं होता, ओके। और ये हमारा इसका एग्जाम्पल है वॉकी टॉकी। तीसरा आता है full duplex. full duplex मतलब कम्युनिकेशन दोनों तरफ से हो रहा है और सेम टाइम पे हो रहा है, मतलब station and station one and station two दोनों कम्युनिकेशन करेंगे, ठीक है। टू वे कम्युनिकेशन है, दोनों एक दूसरे को डेटा भेज सकते हैं मतलब, ठीक है, और सेम टाइम पे भेज सकते हैं। इसमें क्या होता था, half duplex में सेम टाइम पे नहीं भेज सकते थे, लेकिन full duplex में क्या होता है, हम सेम टाइम पे डेटा भेज सकते हैं, ओके। अगर इसका एग्जांपल ले तो आपके जैसे मोबाइल फ़ोन हो गए, मोबाइल फ़ोन में जब दो बंदे आपस में बात कर रहे होते हैं तो वो एक टाइम पे, मतलब एक टाइम पे ही कम्युनिकेशन, एक टाइम पे ही कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। ये भी बोल सकता है उसी टाइम पे एंड ये भी बोल सकता है उसी टाइम पे, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है ऐसी कि सेम टाइम पे नहीं बोल सकते। full duplex में एक ही टाइम पे कम्युनिकेशन कर सकते हैं, ठीक है, और कम्युनिकेशन दोनों तरफ से होगा। half duplex में क्या था, कम्युनिकेशन दोनों तरफ से तो होगा लेकिन सेम टाइम पे नहीं होगा। और simplex में क्या था, कम्युनिकेशन बस एक ही डायरेक्शन से होगा, ठीक है, यूनी डायरेक्शनल होगा, एक तरफ से ही होगा मतलब कम्युनिकेशन, ठीक है। तो होप आपको ये समझ आ गया होगा Data flow. इसी के साथ हमारी पहली यूनिट ख़त्म होती है। अगली वीडियो से हम दूसरी यूनिट स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।